इस दुनिया में कई ऐसे दुईप है जो अपनी खुबियों के लिए सारी दुनिया में जाने जाते हैं इसी कड़ी में आज हम आपको एक ऐसे दुईप के बारे में बताने जा रहे हैं जिसे लोग हिंद महासागर का अनमोल हीरा कहते हैं आश्चारे जनक प्रकृतिक खुबसूर्ती वाला यह दुईप करीब 12.5 कडोर साल पुराना है यह दुईप तब अस्तित्व में आया जब मेडाग्वासकर अफरीका से अलग हुआ था आज हम बात कर रहे हैं मेडाग्वासकर से 70 किलोमीटर उत्तर में इस्तित दुईप औरगन पाइपस के बारे में इस दुईप पर केवल नाव से ही पहुँचा जा सकता है जिसके कारण अब तक गिंती के परेटक ही यहां पहुँच पाते हैं जिनकी सबसे बड़ी खासियत है ट्यूब के आकार की बेसाल ज्वाला मुखी चट्टाने जो आसमान से भी बहुत खुबसूरत नजर आती है कहा जाता है कि बड़ा ही मनमोहक होता है यहां का सुर्यास्त यह काफी हद तक उत्तरी आयरलेंड के प्रसिद ज्वाइंट कौजवे की याद दिलाता है दोनों ही जगा ऐसी चट्टाने अचानक हुए ज्वाला मुखी विस्पोर्ट और तेज गती से लावा निकलने के चलते बनी है लेकिन आयरलेंड का ज्वाइंट कौजवे वर्ल्ड हेरिटेज साइट के तोर पर मसुहूर है जहां हजारों प्रेटक हर साल पहुँचते हैं दूसरी और और अर्गन पाइप्स तक सलाना चंद लोग ही पहुँच पाते हैं और वो भी बस नाव के सहारे ज्यादा तर परेटक कहीं यातरा के लिए जाते हैं तो दो या तिन दिन के लिए जाते हैं लेकिन आपको यह जानकर हैरानी होगी की यहां पहुँचने वाले परेटक एक दिन के यातरा के लिए ही सिर्फ आते हैं सबकी कोशिस जलते हुए तांबे की तरह दिखने वाले सैकडों खंबों के बारे में जानने की होती है जिनकी लंबाई 20 मीटर के आसपा से इसके इस द्विप समोह में खास फीगेट पक्षियों के लगभग सोजोडे भी रहते हैं यहां दुनिया के सबसे लुप्त प्राय पक्षि में सामिल मेडागास करके फीश इगल भी पाई जाती है जिसे किंग अफ दे स्काई भी कहा जाता है इसके अलावा यहां सबसे खतरनाक और खुंखार सार्क मचलिया भी पाई जाती है इनमें ग्रे रीफ, वाइट टीप, सिल्वर टीप, जैबरा जैसी सार्क भी मौजूद हैं आपको बताते चले कि इस दुप समुव में कोई प्रदूसन नहीं है लिहाजा यहां का सुर्यास्त देखना किसी अचरज से कम नहीं है यहां से समुद्र मौजांबिक चैनल में डूबता नजर आता है और सुर्य पिघलते हुए अनमोल सोने की तरह दिखाई देता है यह दुप जिसका नाम और्गन पाईप है इसका सुर्यास्त बेहद मनमुहक होता है यह वीडियो आपको कैसा लगा कॉमेंट सेक्षन में जरूर बताईए मिलते हैं अगले नई वीडियो में तब तक इस चैनल को सब्सक्राइब करते चलिए